नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी प्यारे मित्रों का welcome, अभिनंदन है टीटी परिवार, टीटी फैमिली, शिक्षकों के परिवार jaiswal coaching center पर पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों मैं आपके साथ जायसवाल सर और आज की क्लास, आज के सेशन और आज के प्रैक्टिस सेट में बात करने वाले हैं संस्कृत शिक्षा शास्त्र, sanskrit pedagogy के प्रैक्टिस सेट नंबर 9 की बात करेंगे। हर एक क्लास, हर एक कंसेप्ट दोस्तों आपके सिलेबस, आपके एग्जाम पैटर्न के अनुसार है। आइए इस प्रैक्टिस सेट में 15 बेहतरीन लाजवाब हम शिक्षा शास्त्र के प्रश्न करने वाले हैं। जैसे आपके एग्जाम पे पूछे जाते हैं, 15 बेहतरीन pedagogy के प्रश्न आते हैं और 15 में से गद्यांश और पद्यांश के प्रश्न आते हैं। तो आपके pedagogy के कंप्लीट करेंगे सिलेबस के अकॉर्डिंग, हर एक कंसेप्ट प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं। इसके बाद गद्यांश पद्यांश भी आप लोगों का कंप्लीट करेंगे, क्योंकि हर सब्जेक्ट की तैयारी करना है और आउट ऑफ 150 में से 125 प्लस स्कोर करना है और सिलेक्शन का रास्ता आसान करना है, क्लियर करना है। तो दोस्तों पहला प्रश्न दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन पर दिया गया है। आइए जान लेते हैं प्रश्न क्या दिया गया है कि मुक्त प्रश्नानाम प्रमुख विशेषता वर्तते। दोस्तों जो मुक्त प्रश्न होते हैं इनकी प्रमुख विशेषता क्या होती है? तत्र मूल्यांकनम कठिनम भवति, तेषाम एकमेव उचितम उत्तरम अस्ति, विभिन्न प्रकार व्याख्यानाम तैः अवसर दीयते यत्तत्र आह्वानानि बहूनि सन्ति की बात करेंगे। देखिए मुक्त प्रश्नों की जो प्रमुख विशेषता होती है कि यह विभिन्न प्रकार की व्याख्या के साथ साथ अवसर की प्रधानता करता है। अर्थात अगर हम हिंदी में समझें कि मुक्त प्रश्नों की प्रमुख विशेषता होती है कि विभिन्न प्रकार के व्याख्यानों पर उन्हें अवसर प्रदान किया जाए, इससे भाषा की समझ के साथ साथ सूझबूझ की क्षमता का भी विकास होता है। दूसरा प्रश्न दोस्तों स्क्रीन पर दिया गया है। प्रश्न यह है कि सृजनात्मक लेखनस्य अनेकानि प्रयोजनानि सन्ति तेषु प्रमुखम अस्ति। अर्थात दोस्तों जो सृजनात्मक लेखन होता है इसके अनेक प्रयोजन होते हैं, इनमें से प्रमुख प्रयोजन कौन सा होगा? भाव विनिमय होगा, वर्तनी शुद्ध होगा, व्याकरण शुद्धता की बात कर रहे हैं या स्वाभिव्यक्ति की बात करेंगे। सभी कमेंट करेंगे जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, गवर्नमेंट टीचर बनना, सभी का welcome, अभिनंदन है। सृजनात्मक लेखन के अनेक प्रयोजन होते हैं, जिनमें से प्रमुख प्रयोजन होता है क्या होता है? स्व अभिव्यक्ति होता है। अर्थात अगर हम हिंदी में समझें कि सृजनात्मक लेखन का अनेक प्रयोजन है, सभी ल-, जानते हैं, लेकिन उनमें से प्रमुख स्व अभिव्यक्त होगा, क्योंकि अपनी अभिव्यक्ति सबसे महत्वपूर्ण होती है। आपकी सभी अपने आप से सोच सकते हैं, हमारी और आपकी स्वयं की जो अभिव्यक्त होती है वह सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है और सबसे महत्वपूर्ण होती भी है। I think सभी प्यारे मित्र, अ, अच्छे तरीके से क्वेश्चन को अटेंड कर रहे होंगे। तो वीडियो के एक बार दिल से लाइक अवश्य कीजिएगा। तीसरा प्रश्न दोस्तों, बेहतरीन प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है कि छात्राणाम कृते बाल साहित्य नाम चयन समय भाव दृष्टा किम अनावश्यकम। अर्थात दोस्तों छात्रों में, ठीक है, छात्र छात्राणाम कृते बाल साहित्यम, जब छात्र बाल साहित्य का चयन चयन करते समय भाव की दृष्टि से कौन सा किम अनावश्यकम, कौन सा अनावश्यक होगा। यानी छात्र जब बाल साहित्य का चयन करते हैं या चूज करते हैं, कहते हैं ना जैसे हमारे चार ऑप्शन सही विकल्प रहते हैं, उनमें से एक चूज करना होता है। ऐसे ही जब बालक बाल साहित्य का चयन करते समय भाव की दृष्टि से यहाँ पे अनावश्यक क्या होगा, किम अनावश्यकम, विषयाः, चित्राणि, मुद्रण गुणवत्ता या छात्राणाम वयः रुचि। देखिए विषय की भी यहाँ पर हो जाएगा, भाव की दृष्टि से आवश्यक होगा, चित्र के दृष्टि से हो सकता है, और छात्रों में वयः रुचि, वय और रुचि की दृष्टि से हो सकता है। लेकिन मुद्रा जो गुणवत्ता दिया गया है यह सभी लोग जानते हैं, मुद्रा, पैसा, रुपया या pedagogy शिक्षा शास्त्र में निगेटिव प्रश्न, निगेटिव ऑप्शन होता है। तो यहाँ पर according to question right option number C option दोस्तों सही हो जाएगा। फोर्थ नंबर प्रश्न क्या कह रहा है आप लोगों की स्क्रीन पर दिया गया है कि शालिनी एकस्य पुस्तकस्य पृष्ठेषु पृष्ठेषु दृष्टिं निक्षिपति एवं सा किम करोति। देखिए शालिनी एक जो है पुस्तक के पृष्ठ को देखती है और उसके साथ क्या करती है, चित्राणाम अवलोकनम करोति, वह चित्रों का अवलोकन करती है, गंभीरता अध्ययनम करोति, गंभीरता से अध्ययन कर रही है, या पार्यालोचनम करोति, या हम कह रहे हैं विशेष सूचनार्थम अन्वेषणम करोति। तो शालिनी एकस्थ पुस्तकस्य पृष्ठेषु दृष्टि निक्षिपति एवं सा करोति, तो वह क्या कर रही है, तो वह गंभीरता से अध्ययन कर रही है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर हिंदी में समझें कि शालिनी एक पुस्तक के पृष्ठ पर अपनी दृष्टि गंभीरता से रखती है, इसका आशय यही होता है दोस्तों कि वह गंभीरता से अध्ययन कर रही है। आप ही सोचिए जब किसी पे दृष्टि आप लोग अच्छे तरीके से टक टक कहते हैं ना, टकटकी लगा के देख रहा है, मतलब वो समझ लीजिए गहन से कर रहा है, कुछ ना कुछ उसको उसमें ऐसा दिखा होगा, उसमें नॉलेज ले रहा है, ठीक है। उनसे जो आपका कहते हैं ना, आप हमारे मन में भी होता है, जो इच्छा होती है समझने के, हर एक चीज़ होता है, तो कई सारी चीज़ें होती हैं, बस आपको क्लियर करते जाना है और तैयारी जारी रखना है। पांचवा प्रश्न यह दिया गया है कि रचनात्मक वादस्य सिद्धांतो वयम चेत भाषा शिक्षार्थी वर्ते। अर्थात दोस्तों रचनात्मक वाद, वाद यानी होता है बोलना, ठीक है, संस्कृत में। तो रचनात्मक वाद करते समय सिद्धांत में चेत के साथ साथ भाषा शिक्षार्थी क्या करते हैं, ज्ञानस्य पुनः प्रस्तुतिकर्ता करते हैं, ज्ञानस्य ग्रहणकर्ता करते हैं, या ज्ञानस्य निर्माणकर्ता की बात कर रहे हैं, या शिक्षकस्य अनुसरणकर्ता की बात कर रहे हैं। तो किसकी बात कर रहे हैं, सभी कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। दोस्तों रचनात्मक वादस्य सिद्धांतो अयम चेत भाषा शिक्षार्थी ज्ञानस्य पुनः प्रस्तुतिकर्ता। अर्थात हिंदी में समझें, रचनात्मक वाद सिद्धांत यह होता है कि भाषा शिक्षार्थी ज्ञान का पुनः प्रस्तुतिकर्ता होता है, जिससे नवीनता का विकास होता है।
छठवां प्रश्न है, बेहतरीन प्रश्न है, आप लोग देखते होंगे दोस्तों संस्कृत शिक्षा शास्त्र में pedagogy में काफ़ी कुछ बड़े-बड़े प्रश्न आते हैं जो हमें हो सकता है एक मिनट हमें समझने और रीड करने में लग जाता है। तो अगर आपने तीस से लेके तीस सेकंड से लेके एक मिनट उस क्वेश्चन में समय दिया है तो उस क्वेश्चन को सही करके ही आइए, क्योंकि वो तो समय आपका एक से दो मिनट ले लिया, फिर आपका क्वेश्चन भी सही नहीं कर रहे हैं तो फिर बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है। ठीक है, छठवां प्रश्न यह है कि शिक्षिका छात्रे वही है कस्यचित घटनाया विवरणं कर्तुं निर्देशयति यस्यां तेम आनंद प्राप्तवन्तैः उत्साहम् अथवा आश्चर्यम् अनुभूतवन्तैः तस्य कृते छात्रे बहिः संकेतान् ददाति यथा केन सह कदा घटिता इत्यादि एवं सा प्रयत्नं कर्तु प्रयत्नं करोति। अर्थात अगर हिंदी में समझे कि शिक्षिका एक है, एक अध्यापिका जो है छात्र को कस्यचित घटना या विवरणम कर्तुम निर्देशित, एक जो है घटना का विवरण करने के लिए निर्देशित करती हैं, ये शाम ते आनंद प्राप्त, और घटना का ये विवरण करने के साथ साथ आनंद की अनुभूति भी प्राप्त करते हैं, उत्साह के साथ साथ अथवा आश्चर्यम अनुभूतुम, उत्साह के साथ आश्चर्य की अनुभूति भी यहाँ पे होता है। तस्य कृते छात्रेभ्यः संकेतनाम ददति, तब जो है छात्र जो है छात्र छात्रेभ्यः संकेतान ददत, छात्र जो है संकेत देती हैं कि यथा केन सह कदा घटिता इत्यादि एवं सा प्रयत्न करोति, कहती हैं कि यहाँ पर कौन सी घटना हुई है और ऐसा प्रयत्न करना शिक्षिका का कौन सा कहलाएगा आपको बताना है। लेखन गति विकास कहलाएगा या छात्राणाम स्मृति वर्धनाय की बात कर रहे हैं या सृजनात्मक लेखन विकास की बात कर रहे हैं या दोस्तों सुंदर हस्ताक्षर विकास की बात कर रहे हैं। किसकी बात करें सभी कमेंट कीजिएगा। तो हम दोस्तों किसकी बात कर रहे हैं, सभी लोग जानते हैं छात्राणाम स्मृति वर्धना। ठीक है, ये सारी घटना हो रही है और एक जगह जो है छात्रों में संकेत देती हैं कि यहाँ पर कौन सी घटना हो रही है। यह प्रयत्न करना शिक्षिका का छात्रों में स्मृति वर्ध, यानी कि उसमें स्मृति कहते हैं ना, हमें हमारी याददाश्त वीक हो जाती है, हमारी याददाश्त कमज़ोर हो जाती है। तो याददाश्त को, क्योंकि आप कोई चीज़ पढ़ाएंगे मान लीजिए, क्योंकि आप लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएँ हैं, कक्षा में जाएंगे, जब आप कोई एक कहानी स्टोरी कविता बताते हैं एक नॉर्मल तौर पर बच्चों के लिए एक पढ़ने के लिए जागृत करना या मोटिवेट करना, ठीक है, क्योंकि बच्चे जो होते हैं कहानी कविता के लिए ज़्यादा इच्छुक होते हैं। जब आप पढ़ाते हैं तो उनसे कुछ प्रश्न भी करते हैं और पूछते हैं कि ये ऐसे सारी चीज़ें हुई, और यही आप पे प्रश्न पर भी किया गया है। ठीक है, तो सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई। सातवां प्रश्न, अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया दोस्तों, आप लोगों की स्क्रीन पर दिया गया है। क्या पूछा जा रहा है कि भाषा या कौशल कौशल चतुष्टयम अतिरिक्त अधोलिखितेषु अपरम कौशलम किमस्ति। अर्थात दोस्तों भाषा में जो है कौशल के चतुष्ट के अतिरिक्त दो है, इनमें से अपर कौशल कौन सा होगा। देखिए भाषा के चार कौशल सभी लोग जानते हैं। कौशल कितने होते हैं, चतुष्ट कौशलम, चतुष्टम कौशलम। इसके अतिरिक्त भी आपको बताना है इनमें से अपर कौशल कौन सा कहलाएगा।
सर्जन कौशल, संप्रेषण कौशल, चिंतन कौशल, या हम बात कर रहे हैं अध्ययन कौशल की बात कर रहे हैं। तो सभी जानते हैं अपर कौशल कहलाएगा, वह है चिंतन कौशल। अगर हिंदी में समझें कि भाषा की कौशल के चतुरता चिंतन कौशल में चिंतन कौशल से ही व्यक्ति का बहुमुखी विकास होता है। नोट करते जाइए, बिल्कुल कमेंट करते जाना है। आ, आपको पता है इस क्लास इस सेशन में पंद्रह तीन प्रश्न pedagogy के कर रहे हैं, इनमें से आपका स्कोर टेन प्लस है, ट्वेल्व प्लस है या फिफ्टीन आप फिफ्टी कर रहे हैं, नीचे कमेंट के माध्यम से जरूर बताना है। और जायसवाल सर आप सभी का स्वागत अभिनंदन करते हैं। सभी मित्रों को जय हिंद, इन वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। एनर्जी को डाउन नहीं करना है, एनर्जी बरकरार है दोस्तों, सिलेक्शन का रास्ता भी बरकरार है। आठवां प्रश्न बेहतरीन प्रश्न है कि भाषायाम व्याकरण शिक्षणम कस समीकरणाय सहायकम भवति। अर्थात दोस्तों भाषा में जो है व्याकरण का शिक्षण जो होता है कस समीकरणम, किस समीकरण के आधार पर यह सहायक होती है। हम बात कर रहे हैं चार बेहतरीन ऑप्शन की कि संज्ञानात्मकता की बात कर रहे हैं, नमरेसी की बात कर रहे हैं, साक्षरता की बात कर रहे हैं, शुद्धता की बात कर रहे हैं या वाक प्रभारस्य की बात कर रहे हैं। तो भाषा में दोस्तों व्याकरण शिक्षण में जो किस समीकरण में सहायक होती है तो वह होती है शुद्धता की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? शुद्धता की। अगर हम हिंदी में समझें, हिंदी में क्या समझें दोस्तों कि इसके अभाव में, यानी कि भाषायाम व्याकरण शिक्षणम शुद्धतया समीकरणाय सहायकम भवति। अर्थात दोस्तों व्याकरण शिक्षण के लिए शुद्धता का होना अत्यंत आवश्यक होता है। व्याकरण अगर आप शुद्ध कहते हैं, इंग्लिश में उच्चारण सही है, हिंदी में उच्चारण सही है, संस्कृत में उच्चारण सही है, यानी आपका व्याकरण सही है, यह अत्यंत आवश्यक होता है शिक्षण की शुद्धता के लिए। और इसके अभाव में क्या होता है, व्याकरण शिक्षण या व्याकरण को सीखना संभव नहीं होता है। यथा जैसे सा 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 को उच्चारण की शुद्धता से ही स्पष्ट किया जा सकता है। सा सरौता वाला सा, शरीफ वाला सा, खटकोण वाला सा, ये तीनों शाही हैं, लेकिन उच्चारण की शुद्धता से ही ये तीनों स्पष्ट हो जाते हैं कि किस स्थान पर कौन सा वर्ण आएगा। ठीक है, I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे। नौवां प्रश्न बेहतरीन प्रश्न है कि लेखन परंपरायाम अधस्नेषु किम संबद्धम अस्ति। अर्थात दोस्तों लेखन परंपरा में से देखा जाए इनमें से संबंधित आपका कौन सा हो जाएगा कि विराम चिन्ह नाम सम्यक प्रयोग है, विराम चिन्ह का समय के अनुसार प्रयोग करना, समीचीन शब्दावली या सही तरीके से शब्दावली का प्रयोग करना, या कथा विचारा या स्टोरी आइडियाज या कल्पना की बात करेंगे। सभी कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। नीचे कमेंट बॉक्स ओपन है, भरपूर कमेंट कीजिए। कमेंट बॉक्स कहता है लाइक कर दीजिए, वीडियो देख लीजिए, लेकिन कमेंट जरूर आप लोग बहुत कम कर रहे हैं, तो कमेंट बेहतरीन करते रहना है, फीडबैक करते रहना है, तैयारी जारी रखना है। तो लेखन परंपरा में अधोन्नत इनमें से संबंधित आपका विराम चिन्ह सम्यक प्रयोग हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? क्योंकि लेखन क्रिया को संपन्न करने के लिए विराम चिन्हों का ज्ञान अत्यंत आवश्यक होता है और शुद्ध लेखन क्रिया तभी संभव हो सकता है जब हम विराम चिन्हों का यथोचित स्थान पर प्रयोग करें। यथोचित मतलब जहाँ पर सही उपयोग होना चाहिए। अगर शादी का समय है, मैरिज का समय है, तभी डीजे और बैंड बाजा अच्छा लगता है। अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो वहाँ पर डीजे नाचना शोभा नहीं करता है। तो इसी प्रकार दोस्तों यथोचित स्थान का प्रयोग करना बहुत ही उचित होता है, हम किसी की भी बात करें। अगला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर आ गया है कि अधोलिखितेषु का उक्ति समीचीनम। इनमें से दोस्तों उक्ति सही बताना है, कौन सी उक्ति समीचीन सही दी गई है कि बालाः यदा विद्यालयम् आगच्छन्ति तदा ते रिक्त फलकम इव भवन्ति, शब्दानां समूहस्य रटनं कृत्वा शिक्षकः बालानां भाषां पठते। यह बात कर रहे हैं प्रथम कक्षाया छात्रैः आंग्ल भाषाय किश्चति न जानाति। यह बात कर रहे हैं दोस्तों अनुभवानां महत्वकोशेन सह बालाय विद्यालयम् आगच्छति। तो इनमें से सही युक्त आपका डी ऑप्शन दिया गया है कि अनुभवा नाम महत्व, महत्व को, महत्वकोशेन सह बालाय विद्यालयम आगच्छन्ति। क्यों है इसका हम हिंदी में बताएंगे। इसका हिंदी में मतलब होता है कि बालक अनुभवों के विस्तृत कोश के साथ विद्यालय आते हैं और ये युक्ति समीचीन कहलाती है, सही कहलाती है, और जो अन्य तीन विकल्प है आपके असमीचीन दिए गए हैं। ठीक है, अब देख लेते हैं इलेवेंथ नंबर प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर क्या, स्क्रीन पर क्या पूछा जा रहा है। प्रश्न पूछा जा रहा है, प्यारा सा प्रश्न है और प्यारा सा फीडबैक आप लोगों को देना है कि कश्चित विषय, अ, अधिकृत स्वतंत्रता लेखितुं चतुर्थ कक्षाया छात्रान् शिक्षकः नियोजितुं शक्नोति यदा सः विषय संबंधः अस्ति। अर्थात दोस्तों इनमें से विषय, विषय से संबंधित अधिकृत स्वतंत्रता लेखन के लिए चतुर्थ कक्षा की छात्र जो है शिक्षक को नियोजित करने के लिए और सह यह किस विषय से संबंधित हो जाएगा। व्यक्तिगत जीवन की बात कर रहे हैं, वातावरण समस्या, अ, समस्या भी की बात कर रहे हैं, सामाजिक समस्या की बात कर रहे हैं या राष्ट्रभेद। देखिए एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि कश्चित विषम अधिकृत स्वतंत्रता लेख तुम, देखिए स्वतंत्रता शब्द अगर आ गया तो समझ लीजिए कि कौन सा हो जाएगा। हम बात करें सामाजिक समस्या भी की बात कर रहे हैं। अगर हिंदी में समझेंगे तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। क्या क्लियर हो जाएगा कि एक शिक्षक किसी विषय को लेकर कक्षा चार के छात्रों को स्वतंत्रता पूर्वक लिखने के लिए प्रेरित कर सकता है यदि वह विषय सामाजिक समस्या से संबंधित होता है।
बारहवां प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर दिया गया है कि एकस्याय भाषायाय अधिगमार्थम अध्ययनेस्तु कस्य महत्वम सर्वाधिकम। अर्थात दोस्तों एकस्य भाषा, एक भाषा के अधिगम से संबंधित इनमें से कौन सा महत्व जो है सर्वाधिक हो जाता है। पुस्तका नाम पठनम की बात कर रहे हैं, चलचित्राणाम नाटकम प्रेक्षणम की बात कर रहे हैं, अध्ययन अध्यापन सामग्री उपयोगही की बात कर रहे हैं, या सामाजिक संवाद की बात कर रहे हैं। तो इनमें से एक जो है भाषा अधिगमार्थ संबंधित महत्वपूर्ण कहलाता है सामाजिक संवाद। अगर हम हिंदी में समझें, हिंदी मतलब होता है कि एक भाषा को सीखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण सामाजिक संवाद होता है, क्योंकि बच्चे अपने परिवार के सदस्यों, समुदाय, समकक्षी, शिक्षक आदि से सामाजिक अंतःक्रिया स्थापित करते हैं और वह अपनी भावनाओं, विचार आदि को भाषा के माध्यम से अभिव्यक्त करते हैं। तेरहवां प्रश्न दोस्तों स्क्रीन पर है कि बालायाय स्वाभाविकताय तस्य प्रथमाम भाषाम, बालक में स्वाभाविक रूप से प्रथम भाषाम जो है आपके अधिग्रहणम करोति हो गया, पुनर्बलम करोति होगा, अधिगच्छति होगा या अनुकरोति होगा। सभी कमेंट करें, कोई भी डाउट हो, अगर क्लास स्पीड हो रही तो वीडियो पॉज कर सोच कर समझ कर आप लोग आंसर कर सकते हैं। तो बालाय स्वाभाविकताय तस्य प्रथमम भाषाम अनुकरोति, अनुकरण करना ही सबसे पहला चरण होता है। अगर हम हिंदी में समझें कि बालक को स्वाभाविक रूप से पहली भाषा का अनुकरण करता है। <clears throat> भाषा अधिगम में अनुकरण का अत्यंत महत्व होता है और बच्चा अनुकरण के माध्यम से ही शीघ्रता एवं सहजता से सीख पाता है। अब देखेंगे दोस्तों बेहतरीन दो प्रश्न और बचे हुए हैं, इनको भी कंप्लीट कर लेते हैं। चलिए अगला प्रश्न आ चुका है। फोर्टीन नंबर प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों? फोर्टीन नंबर प्रश्न यह है कि कक्षायाम लेखनस्य प्रारंभ कर्तुम शिक्षक है। कक्षा में जो है लेखन को प्रारंभ करने से पहले शिक्षक का कार्य क्या होगा? कि विद्यालयम आगमनात्म पूर्वं विभिन्न परिच्छेदम परिच्छेदान पठितुम छात्रां निर्देशित, सुंदर हस्तक्षरणे हस्तक्षणे लेखितुम छात्रां निर्देशित, यानी सुंदर सुंदर लिखना, राइटिंग के साथ लिखने के लिए निर्देशित करना, या विषयोपरि मंथनम कृत्वा चित्राणां निर्माणं कर्तुं छात्रां निर्देशति, या कृष्ण फल के विषयोपरि लिखितं परिच्छेदम अनुलेखितुम छात्राणां निर्देशन्ति की बात कर रहे हैं। तो राइट ऑप्शन दोस्तों, कक्षा में लेखन को प्रारंभ करने समय शिक्षक का जो कार्य यह होता है कि विषयोपरि मंथन कृत्वा चित्राणाम चित्राणाम निर्माणम कर्तुम छात्रान् निर्देशित, यानी विषय से परिमंथन करने के साथ साथ चित्रों को निर्माण करने के लिए छात्रों को निर्देशित करना। अगर हिंदी में समझें ये मतलब क्या हो जाएगा कि कक्षा में शिक्षक द्वारा लेखन कार्य प्रारंभ करने के पूर्व शिक्षक विषय पर मंथन करके विचारों का निर्माण करने के लिए छात्रों को निर्देश देते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है, इस सेशन इस क्लास का पंद्रहवां प्रश्न क्या कह रहा है कि आदर्शवादस्य दार्शनिक है अयम, अर्थात दोस्तों आदर्शवाद में दार्शनिक कौन सा हो जाएगा कहलाते हैं, सुकरात, रूसोवरी, डुरंडे ड्रेक है या वाल्टेवरी की बात कर रहे हैं। तो आदर्शवादस्य दार्शनिक है अयम क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम सुकरात की बात करेंगे। अगर हिंदी में समझे, थोड़ा सा समझ लीजिएगा क्या समझना है। देखिए प्राचीनतम विचारधाराओं में आदर्शवाद का प्रमुख स्थान रहा है और आदर्श, मूल्य, प्रत्यय अत्यधिक बल देने के कारण इसे विचारवाद या प्रत्ययवाद के नाम से भी संज्ञान या संज्ञापित जो है किया जाता है। और आदर्शवाद के प्रमुख प्रवर्तक हमारे सुकरात कहलाते हैं, ये सभी लोग जानते हैं। प्लेटो, डेकार्ट, स्पिनोजा, हीगल, ये सभी आपके आदर्शवाद के प्रमुख प्रवर्तक हैं, लेकिन इनमें से आपका सुकरात का नंबर वन पहला आता है और दार्शनिक की गणना की जाती है। ठीक है, तो आपका क्या हो जाएगा, आदर्शवाद दार्शनिक अयम, यहाँ पे सुकरात आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा। दोस्तों इस सेशन इस क्लास में हमने पंद्रह प्रश्न शिक्षा शास्त्र sanskrit pedagogy के प्रश्न किए, इनमें से आपको कमेंट करके बताना है आपका स्कोर, आपका फीडबैक क्या है। कमेंट करते रहें, फीडबैक करते रहें, हर सब्जेक्ट की तैयारी करें, क्योंकि हर सब्जेक्ट आपके लिए सिलेक्शन के लिए हर सब्जेक्ट आपको पांच सब्जेक्ट हैं और हर सब्जेक्ट तीस नंबर का आता है, आपको पता है। हर सब्जेक्ट की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, चाहे हम मैथ्स की बात करें, चाहे हम भाषा की फर्स्ट और सेकंड की बात करें, चाहे हम इन्वायरमेंट की बात करें दोस्तों, चाहे हम सीडीपी की बात करें, हर एक सब्जेक्ट का अपने आप में इंपॉर्टेंट है और हर सब्जेक्ट की तैयारी कीजिए। हर कोई भी सब्जेक्ट वीक नहीं होता है, कमज़ोर नहीं होता है। अपने आप को एक सब्जेक्ट क्या होता है इंपॉर्टेंट हमें कैसे बन जाता है कि हमारी सोचने के क्या है, हम वो क्या होता है कि को-, कोई ना कोई सब्जेक्ट ऐसा होता है जिसमें हमारी पकड़ जो होती है, हम हिंदी बोलते हैं ना, हमारी पकड़ मैथ में है, हमारी पकड़ हिंदी में है, sanskrit में है। तो ये जो पकड़ होती है, इस पकड़ को और मजबूत करना है और दस सब्जेक्ट को पकड़ना है, तैयारी जारी रखना है, क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर शुरू पर ही है। दोस्तों मैं आपके साथ जायसवाल सर जल्दी मिलेंगे next class, next concept, next model paper, next practice paper पर जल्दी आएंगे नए क्लास लेकर। धन्यवाद सभी का, जय हिंद, वंदे मातरम।